जैश्री कृष्णा दोस्तों, धर्माचरा चैनल के माध्यम से आद गीता के प्रतम अध्याय का महत बता रही हूँ गीता जीवन में जीने की कला तो सिखाती ही है, हमें तेजस्वी बनाकर परमात्मा में लीन होने का रास्ता दिखाती है रोजाना प्रतम अध्याय को सुनने से अपने पित्रों की मुक्ती होती है एक आश्रा में रिशियों के बालक के मुक्त से एक तोता रोज गीता का प्रतम अध्याय सुनती थी उसके सुनने मातर से ही वैश्या को सभी पापा से मुक्ति मिल गई और भव सागर को पार करके बोश्ट को प्राप्त हो गई गीता का प्रथम अध्याय इस प्रकार है तज धर्म सारे एक मेरी ही शरण को प्राप्त हो मैं मुक्त पापों से करूँगा तूने चिंता व्याप्त हो राजा धर्तराष्ट ने कहा रण रालसा से धर्म भोकर शेत्र में एकत्र हो मेरे सुतोने पांडवों ने क्या किया संजय कहो संजय ने कहा तब देखकर पांडव कंटक को व्यू रचना साज से इस माति दर्यो धन वचन कहने लगे गरु राज से आचार्य महती सैन सारी पांडवों की देखिये तब शिष्य मदुवर दुपद सुतने दल सहित व्यूईत किये भट भीम अर्जन से अनेकों शूर स्रेष्ट धन धरे सात्य की दुपद योद्धा विराट महारती रणां कुरे काशी नपती भट द्रस्ट केतु चेकितान नरेश हैं श्री कुंति भोज महान पूरजित वैश वीर श्विशेश हैं श्री उत्तम मोजा गेधा मन्यू पर हैं आप फिर श्री भीश्म कर्ण अजय करण रणधीर हैं भूरी श्रवा गुरु पुत्र और विकर्ण से बलवीर हैं रणसाज साजे निपन शूर अनेक ऐसे बल भरे मेरे लिए तयार हैं जीवन हतेली पर दरे श्री भीश्म रचित हैं नहीं पर्याप्त अपना दल इस हेतो निज मोर्चों पर वीर पूरा बल घरे सब और चारों ओर से रक्षा पितामे की करे कुरुकल पितामे तब नपती मन मोद से भरने लगे कर विकट गरजन सिंग से निज शंक द्वनी करने लगे फिर शंक मेरी ढोल आनक को मुखे चंग ओर से जब युद बाजे ए आगे बढ़े श्रीकष्ण अर्जुन पांच चन्याने देव दत्त कुंजा उठा फिर भीष्म कर्मा भीम पॉंडर विन नाद करने में जुटे करने लगे धुनी निज अनंत विजय लिए गुंजित नकुल सह देमने सुभोष मने पुश्पक की काशिय नरेश विशाल दनुधारीश कंडे वीर भी भट दुष्ट द्यम्न विरात सात्य की स्रेश्ट योधा गण सभी सब द्रोपदी के सुथ द्रोपत दो सबद्र बल भरने लगे चुम और राजन वीर नेजने शंक द्वही करने लगे घोर शब्द विदीन सब कौरा भिर्दय करने लगा च लीजिए दोना दलों के बीच में अच्चित खड़ा कर दीजिए लो निरिक्षन युद्ध में जो जो रण वीर हैं इस युद्ध में माधव मुझे जिन पर चलाने दीर हैं मैं देख लू रण हे तो जो आए यां पलवान है जो चाहते दुर बुद्धी दुर्योधन सुन लिया दोना दलों के बीच में जाकर खड़ा रत को किया राजा रथी श्री वीश्म द्रूना चारे के जा सामने लो देख लो को रव कटक अर्जुन कहा भगवान ने ता पार्त ने देखा वहां सब है स्वजन बूडे बड़े आचार भाई पुत्र मामा पौत्र वि से होते शितल हैं अंग सारे सुखे मेरास मुक्रा तनकापता थर थर तता रुमांच होता है वहां गांडीव गरता हाँ से जलता समस्त शरीर है मैं रहे नहीं पता खड़ा मन भ्रमित और अधीर है केशव सभी विप्रीत लक्षन दिकर है मनमलान है रडमे सवजन्व आज की इच्छा रही लड़ने खड़े हैं आज जज दन और जीवन की वहीं आचारे गण मामा पिता मैसुत सभी बड़े बुडे साले ससुरस नहीं सब ब्रिये बहुतर समंदी खड़े क्या भूमी मदु सुदन मिले ते लोग के कायदी राज भी लवे मार ले वैशस्त म उन पर छोड़ूंगा कभी इनको जनारदन मार कर होगा हमेशंता भी है आताताई मानने से पर लगेगा पाप ही यह माधाव उचेत वद है इनिन बंदो हैं अपने सभी ने जबंदों को मार का क्या हम सुदी होंगे कभी मदी अंद अंगी लोब से देखतान है उनको आप ह कुल नाश दोशों गाजनारदन जब हम सब ज्ञान है फिर क्योंन ऐसे पाप से प्रचना बलावग्वान है कुल नश्ट होते दृष्ट होता कुल सनाता धर्म है जभ्रभ जाता पाप और अधर्म है जब व्रदी होती पाप की कुल की विगड़ती नार यह एक रिष्ण फूलती तब वन संकर क्यारियां कुल घात की को और कुल को ये गिराती पाप में होतान तरपन पिंड़ियों पढ़ते फिरंतर संताप में कुल घात कों के वन संकर कार की इस पाप से सारे सनातन जाती कुल के धर्म मिटते आप से इस भाते से कुल धर्म जिनके कृष्ण होती ब्रश्ट हैं कहते सुना हैं भी सदा पाते नरख में कस्ट हैं हम राज सुख के लोब से हापाव या निश्य किये उद्यत हुए सम्मंदियों के प्राण देने के लिए यह ठीक हो यदि शस्त्र ले मारे मुझे कौरव सभी निशस्त्र हो मैं छोड़ दू करना सभी प्रतिक इट्रब आसरैंट प्रकाराँ को जरू दूँए घच एектив प्रतिक हो मारे मुझे करना सभाण चूंदियों कि मारे मुझे के लिए निय।